स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ऑनलाइन स्टडी में। दोस्तों आज हम bihar daroga का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर तेरह का जो है प्रैक्टिस करेंगे। दोस्तों अगर आप इस सेशन में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और सेशन को अगर अच्छा लगे तो शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन का जो क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन जो है स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है आज का मैथ से है कि विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य से अगर इक्कीस अनुपात सोलह का अनुपात है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो दोस्तों आपका जो क्वेश्चन है कि अगर विक्रय मूल्य जो है इक्कीस रुपया, अगर विक्रय मूल्य आपका कितना रुपया है, अगर आपका विक्रय मूल्य दोस्तों एस पी जो है आपका इक्कीस कितना है इक्कीस है और सी पी जो है आपका कितना है सोलह रुपया, कितना रुपया है सोलह रुपया। तो दोस्तों आपका प्रॉफिट इसमें कितना हो जाएगा, पाँच का प्रॉफिट हो जाएगा, कितना हो जाएगा। तो दोस्तों लाभ का जो प्रतिशत निकालने बोल रहा है तो प्रतिशत आपका जो प्रॉफिट पे लाभ निकलेगा तो प्रॉफिट कितना हो रहा है पाँच पे, तो कितना पे सोलह पे हो रहा है, कितना पे हो रहा है सोलह पे। और प्रतिशत में बदलने के लिए दोस्तों आपको एक सौ प्रतिशत से इसको गुना करेंगे तो पाँच सौ बटे पाँच सौ बटे आपका सोलह आ जाएगा, पाँच सौ बटे सोलह। अगर इसको आप गुना भाग करते हैं तो दोस्तों इकतीस दशमलव ट्वेंटी फाइव परसेंट आता है, कितना आता है इकतीस दशमलव ट्वेंटी फाइव जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि सी ए बी बराबर बारह तथा एफ ई डी बराबर अगर तीस हो तो एच आई डी का यानी कि एच आई डी बराबर कितना होगा। तो दोस्तों आज का जो अल्फ़ाबेट नंबर होता है वो आई एट होता है, आई का दोस्तों आपका नाइन होता है, आई का कितना होता है नाइन, फिर डी का आपको प्लस फोर करना, ई का प्लस फाइव करना है। तो दोस्तों अगर नौ आठ सत्रह, सत्रह और उसके बाद सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस, छब्बीस गुना दो करते हैं तो आपका कितना आ जाता है बावन। सबको जोड़ के उसको दोस्तों गुना करना है। इसी तरह यहाँ पे भी किया, जैसे कि सी का थ्री मान आता है थ्री और ए का वन, बी का बी का दोस्तों आपका टू, तो तीन एक चार दो छः, छः गुना दो किया है तो बारह। उसी तरह इसको दोस्तों हमने सॉल्व कर दिया कि छब्बीस गुना दो करेंगे तो आपका बावन जो है ये आपका राइट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान कौन था जिसने कि हिंदू धर्म ग्रंथों को फारसी में जो है अनुवाद कराया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने जो है दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने कि हिंदू धर्म ग्रंथों को फारसी में अनुवाद कराया था। तो फिरोज शाह तुगलक ऐसा सुल्तान था जो कि हिंदू धर्म ग्रंथों को किस में अनुवाद कराया था? फारसी में अनुवाद कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर देखते हैं, नानकार और बंद है किससे संबंधित है? तो दोस्तों आपका नानकार और बंद जो है ये लगान मुक्ति से संबंधित है। लगान मुक्ति जो आपका राइट आंसर है, लगान मुक्ति आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों कि Dutch Indi East India Company, Dutch East India Company के संदर्भ में निम्नलिखित बातों कथनों पर जो आपको विचार की करना है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो हुआ था सोलह सौ दो ईस्वी में हुआ था और डचों को दिलचस्पी भारत में ज़्यादा जो है इंडोनेशिया के जावा, सुमात्रा और स्पाइस आइलैंड जैसे द्वीपों में थी, जहां मसाले जो है खूब पैदा जो है होते थे। और वर्ष जो है सोलह सौ अंठावन में उन्होंने पुर्तगालियों से श्रीलंका को क्या किया था, जीत लिया था। तो इन तीनों जो कथन आपका राइट है कि डच जो है, डच की स्थापना, डच ने जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किया था वो सोलह सौ दो ईस्वी में किया था। और डचों को दिलचस्पी भारत से ज़्यादा कहाँ आया था, इंडोनेशिया। कहाँ, क्योंकि दोस्तों वहाँ पे जो स्पाइस आइलैंड जैसे द्वीपों में जहाँ मसाले खूब पैदा होते थे। और सोलह सौ अंठावन में दोस्तों उन्होंने जो है उन्होंने पुर्तगालियों से क्या किया था, श्रीलंका को जीत लिया था। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र भारतीय खिलाड़ी है जो कि जिसने कि स्वर्ण पदक जीता है। छत्तीसवां एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र भारतीय खिलाड़ी है जिसने कि स्वर्ण पदक जीता है? तो अमन सेहरावत जो है इसने दोस्तों 2023 में जो है स्वर्ण पदक जीता है, जो कि भारतीय खिलाड़ी है अमन सेहरावत, आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम में गरीबी रेखा के नीचे के लिए निम्न कार्यक्रम जो है सम्मिलित नहीं है। तो गरीबी रेखा के लिए जो निम्नलिखित में सम्मिलित नहीं है वो दोस्तों आपका महिला किसान सशक्ति परियोजना जो है ये गरीबी रेखा से नीचे के लिए ये कार्यक्रम जो है सम्मिलित नहीं है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है, महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना जो है गरीबी रेखा से नीचे के लिए यह कार्यक्रम नहीं है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि विश्व वन्य जीव दिवस जो है कब मनाया जाता है? कि विश्व वन्य जीव दिवस जो है दोस्तों आपका तीन मार्च को मनाया जाता है। विश्व वन्य जीव दिवस जो है तीन मार्च को मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं, एटालिन जल विद्युत परियोजना जो है कहाँ पर स्थित है? तो एटालिन जल विद्युत परियोजना जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश में। एटालिन जल विद्युत परियोजना जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश में है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं, ब्लैक होल अंतरिक्ष जो है, ब्लैक होल अंतरिक्ष में एक पिंड है जो किसी भी प्रकार के विकिरण को क्या करता है, बाहर नहीं जाने देता है। इस गुण का ये क्या कारण होता है, इस इस गुण का क्या कारण है कि तो दोस्तों ब्लैक होल जो है ना इसका बहुत अधिक घनत्व होता है, इसका तो साइज में बहुत छोटा होता है लेकिन बहुत अधिक घनत्व होता है, बहुत अधिक क्या होता है, घनत्व होता है। तो इसीलिए आपका ऑप्शन जो है इसी के कारण दोस्तों ये किसी भी विकिरण को क्या कर देता है, बाहर दोस्तों इसको आने नहीं देता है। तो आपका जैसे कि बहुत गणित बहुत अधिक उच्च जो है घनत्व के कारण जो है ये किसी विकिरण को जो है बाहर में बाहर जो है नहीं आने देता है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि तीसरा विश्व तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2023 में कहाँ किया जाएगा? तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का जो आयोजन है नवंबर 2023 में बैंकॉक में किया जाएगा। कहाँ पे? बैंकॉक में जो है तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन 2023 में बैंकॉक में किया जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, अनुदैर्ध्य विकृति को अनु अनुदैर्ध्य विकृति को परिभाषित किया जा सकता है। तो अनु अनुदैर्ध्य विकृति को किसी निकाय की लंबाई में परिवर्तन करके वास्तविक लंबाई से विभाजित करके जो है अनुदैर्ध्य विकृति को परिभाषित किया जाता है। अनुदैर्ध्य विकृति को किसी निकाय की लंबाई में परिवर्तन को वास्तविक लंबाई से विभाजित करके जो है अनुदैर्ध्य विकृति को परिभाषित किया जाता है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी कण पर किसी दिए हुए समय अंतराल के दौरान कार्यशील बल के कारण उस कण का आवेग क्या होता है? किसी कण पर किसी दिए गए समय अंतराल के दौरान जो है कार्यशील बल के कारण उस कण पर का जो आवेग होता है उनके संवेग में परिवर्तन के क्या होते हैं, बराबर होते हैं। किसी कण पर जो है किसी दिए गए समय अंतराल के दौरान कार्यशील बल के कारण जो है कण का आवेग क्या होता है, संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। प्रोजेक्ट सत्रह ए के तहत निर्मित जो है सातवें और अंतिम युद्धपोत का क्या नाम है? प्रोजेक्ट सत्रह ए के तहत जो है निर्मित सातवें और अंतिम युद्धपोत का क्या नाम है? तो महेंद्रगिरी जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से आपका जो है निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है राष्ट्रपति के बारे में सही नहीं है? तो निम्नलिखित में से कौन जो है एक उपराष्ट्रपति के बारे में सही नहीं है? तो दोस्तों उपराष्ट्रपति को जो शपथ है राष्ट्रपति अथवा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा दिलाई जाती है? नहीं दोस्तों, उपराष्ट्रपति को शपथ या तो राष्ट्रपति दिला सकता है अथवा जिसके द्वारा वह यानी कि जिसके द्वारा उसको नियुक्ति दिया जाता है वो व्यक्ति भी उपराष्ट्रपति को शपथ दिया, दिया जा सकता है। तो आपका ऑप्शन ए जो है कि उपराष्ट्रपति को शपथ, शपथ जो है राष्ट्रपति अथवा सर्वोच्च यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनके द्वारा दिलाई जाती है? नहीं, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य मुख्य न्यायाधीश के द्वारा राष्ट्रपति को शपथ दिलाया जाता है, उपराष्ट्रपति को नहीं। तो आपका ऑप्शन ए ही दोस्तों आपका राइट आंसर नहीं है, असत्य कथन आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार संविधान के संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार निम्न में से कौन सा राज्य के मुख्यमंत्री के कर्तव्य है? मुख्यमंत्री के कर्तव्य है कि मंत्री परिषद द्वारा लाए गए सभी निर्णय एवं राज्य विधायिका द्वारा बनाए गए सभी विधानों को राज्यपाल को क्या कराए, अवगत अवगत कराए और राज्यपाल को चाहने पर राज्य के प्रशासन से संबंधित किसी सूचना को राज्यपाल को उपलब्ध कराना होगा। संविधान के एक सौ सड़सठ के अनुसार यह कहा गया है कि राज्य के मुख्यमंत्री के कर्तव्य होना चाहिए कि मंत्री परिषद यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा जो संसद में लिया गया सभी निर्णय एवं राज्य विधायिका द्वारा संसद में बनाए गए सभी विधानों से राज्यपाल को क्या करना, अवगत कराना और राज्यपाल को चाहने पर राज्य के प्रशासन से संबंधित किसी सूचना को राज्यपाल को उपलब्ध कराना। और आपका जो ऑप्शन फोर है, ऑप्शन फोर में कहता है यदि राज्यपाल चाहे तो उसे निर्णय के बारे में राज्यपाल को अवगत कराना जो किसी मंत्री द्वारा लिया गया है तथा पूरी मंत्री परिषद से उस पर विचार नहीं किया गया है। तो आपका ऑप्शन एक तीन चार जो है ये आपका राइट आंसर है। ये दोस्तों आपका मुख्यमंत्री का कर्तव्य होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि अंजलि जो है बहुत धीरे दौड़ती है, वाक्य में क्रिया विशेषण क्या है? तो अंजलि जो है बहुत धीरे दौड़ती है, इसमें बहुत जो है, इसमें जो बहुत है दोस्तों ये आपका क्या है, क्रिया विशेषण। इनमें कहा रहा है कि अंजलि बहुत धीरे दौड़ती है, तो आपका जो बहुत है वो आपका क्रिया विशेषण है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। H D बैंक ने H D F C bank ने एप्लीकेशन पोर्टफोलियो व डेटा परिदृश्य को आधुनिक बनाने के लिए निम्न में से किसके साथ जो है साझेदारी की है? तो दोस्तों ये जो है इसने दोस्तों H D F C bank ने जो है एप्लीकेशन पोर्टफोलियो व डेटा परिदृश्य को आधुनिक बनाने के लिए जो है माइक्रोसॉफ्ट के साथ जो है साझेदारी की है। तो आपका ऑप्शन माइक्रोसॉफ्ट जो है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। किसी विलयन की सांद्रता में दिए गए आयतन में उपस्थित पदार्थ की मात्रा निम्नलिखित में से किससे व्यक्त की जाती है? तो दोस्तों आपका द्रव्यमान प्रतिशत से भी ज्ञात की जा सकती है, मोल अंश के द्वारा भी ज्ञात किया जा सकता है और मोलरता द्वारा भी ज्ञात कर जाता है, ज्ञात किया जाता है कि किसी विद्यालय की जो किसी विलयन की जो सांद्रता होता है आयतन में उपस्थित पदार्थ की मात्रा को द्रव्यमान प्रतिशत के द्वारा भी व्यक्त किया जाता है, मोल अंश के द्वारा भी व्यक्त की जा सकती है और मोलरता भी द्वारा। तो इसका ऑप्शन जो है उनमें से सभी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है कि पृथ्वी से खनिज अयस्कों में मिट्टी, रेत आदि जैसे कई अशुद्धियाँ होती है जिन्हें क्या कहते हैं? गैंग कहते हैं। बिल्कुल सही है। सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएं काफ़ी जो है वह नो वह जो है अभिनिक्रिया होती है, अनो अभिनि और अनभिक्रिया होती है। तो आपका ऑप्शन दोनों जो है ये आपका राइट है कि पृथ्वी जो पृथ्वी से खनिज जो है अयस्क में मिट्टी, रेत आदि जैसे कई अशुद्धियाँ होती है जिन्हें कि गैंग कहते हैं और सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातु जो है काफ़ी काफ़ी जो है अनभिक्रिया होती है, अनभिक्रियाशील होती है। तो आपका ऑप्शन केवल एक और दो जो है ये आपका बिल्कुल सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाल ही में हर घर तिरंगा अभियान अगस्त माह में कब से कब तक चलाया गया था? हाल ही में जो हर घर तिरंगा था अभियान अगस्त माह में आपका तेरह अगस्त से लेकर तेरह अगस्त से लेकर पंद्रह अगस्त तक चला गया था हर घर तिरंगा। ये दोस्तों हाल ही में जो हर घर तिरंगा चला था अभियान अगस्त माह में कब से कब तक चला गया था? तो तेरह तेरह अगस्त से लेकर पंद्रह अगस्त तक चला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि कांग्रेस के अंदर वामपंथी विचारधारा से निम्नलिखित में से कौन सबसे ज़्यादा जो है प्रभावित था? कांग्रेस के अंदर जो वामपंथी विचारधारा से निम्नलिखित में आपका जो जवाहरलाल नेहरू है, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस बोस जो थे ज़्यादा क्या थे, प्रभावित थे। तो आपका ऑप्शन दो जो है केवल आपका फर्स्ट और सेकंड जो सही है कि कांग्रेस के जो अंदर वामपंथी विचारधारा था निम्नलिखित में कौन ज़्यादा प्रभावित था? जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस जो है सबसे ज़्यादा जो है प्रभावित था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। जमींदारी जमींदारी व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो जमींदारी जो व्यवस्था के तहत जो है जमींदारों और मालगुजारों की भूस्वामी जो है बना दिया गया था और जो है काश्तकारों को दर्जा गिर गया था और वे जो है बटाईदार होकर रह गए थे। तो आपका ऑप्शन केवल एक और दो जो है वो आपका राइट आंसर है, केवल एक और दो जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन सी जो है दोस्तों राइट आंसर है।
आपका ऑप्शन तीन जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध की समाप्ति जो है यादवों की संधि से हुई थी और प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध की समाप्ति जो है गंडमक की संधि गंड गंडमक की संधि के द्वारा हुई थी। तो आपका दोनों ऑप्शन सही है कि जो द्वितीय द्वितीय जब आंग्ल बर्मा युद्ध की समाप्ति हुई थी यादवों यादवों की संधि से हुई थी और तो और प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध की समाप्ति भी गंडमक की संधि से हुई थी। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भारत जो है सिक्स जी परियोजना की शुरुआत वर्ष 2023 में कब किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भारत में जो है सिक्स जी परियोजना की शुरुआत जो है 22 मार्च को जो है शुरू किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है भारत में सिक्स जी परियोजना की शुरुआत 2023 में 22 मार्च को किया गया है। तो आपका ऑप्शन 22 मार्च जो है राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन समूह जो है एम्यूनोटा समुदाय से सम्मिलित सम्मिलित है? निम्नलिखित में कौन सा समूह जो है जो कि एम्यूनोटा समुदाय से संबंधित है? तो आपका सरीसृप, पक्षी एवं स्तनधारी जो है ये आपका एम्यूनोटा समुदाय से क्या है सम्मिलित है। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। लार ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, वृक्क नलिका वृक्क नलिकाओं का निर्माण किस ऊतक से होता है? लार ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, वृक्क नलिकाओं का निर्माण जो होता है घनाकार पेशी ऊतक के द्वारा होता है। घनाकार पेशी ऊतक के द्वारा इसमें नलिकाओं का निर्माण जो है घनाकार पेशी ऊतक के द्वारा होता है। तो आपका ऑप्शन घनाकार पेशी ऊतक जो है राइट आंसर है। निरोधी हार्मोन जो है मानव शरीर के किस भाग से स्रावित होता है? निरोधी जो हार्मोन होता है मानव शरीर के किस भाग से स्रावित होता है? तो निरोधी जो हार्मोन होता है हाइपोथैलेमस ग्रंथि से स्रावित होता है। निरोधी हार्मोन जो है मानव शरीर के किस भाग से स्रावित होता है? तो हाइपोथैलेमस ग्रंथि के द्वारा जो है ये स्रावित होता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एटला रोगियो, एटला रेगियो, ओज्जा मोन्स तथा माट मोन्स का संबंधित निम्न में से किस ग्रह से है? आपका जो क्वेश्चन है दोस्तों, एटला रोगियो, ओज्जा मोन्स तथा माट जो मोन्स का संबंध जो है शुक्र ग्रह से है। पृथ्वी की जुड़वा बहन भी शुक्र को ग्रह को कहा जाता है। एटला रोगियो, ओज्जा मोन्स तथा माट मोन्स का संबंध जो है शुक्र ग्रह से। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन वही कि निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो संविधान में जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या का कोई जो है प्रावधान नहीं है और संविधान में उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पदावधि जो है से संबंधित कोई निश्चित कार्यकाल नहीं बताया गया। तो आपका ऑप्शन दो और तीन जो सही है कि संविधान में जो उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीशों की संख्या होता है उसमें कोई प्रावधान नहीं नहीं है और संविधान में जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पदावधि जो है पदावधि से संबंधित कोई निश्चित निश्चित उनका कार्यकाल नहीं है। तो आपका ऑप्शन सी जो है दोस्तों राइट आंसर है। पेशा अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन आपका, पेशा अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों पेशा अधिनियम का विस्तार जो है वर्तमान में दस राज्यों तक है। कितना राज्यों तक है? दस राज्यों तक है, जो पांचवी अनुसूची के तहत आते हैं। इसीलिए आपका ऑप्शन सी जो है असत्य है, क्योंकि इसमें दिया हुआ है पेशा अधिनियम के तहत विस्तार जो आठ राज्यों तक है, बिल्कुल गलत है। पेशा अधिनियम का विस्तार जो है वर्तमान में आठ राज्यों तक है, जो पांचवी अनुसूची के तहत आते हैं। तो आपका ऑप्शन सी जो है ये आपका बिल्कुल जो है वो सत्य कथन है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि टेलीग्राफिक पठार हिस्सा है कहाँ का? आपका जो है टेलीग्राफिक पठार हिस्सा है उस कौन सा महासागरीय का? तो टेलीग्राफिक पठार जो हिस्सा है वो दोस्तों आपका उतली उत्तरी जो है अटलांटिक कटक का ये जो है हिस्सा है। टेलीग्राफिक पठार हिस्सा है उत्तरी अटलांटिक कटक का हिस्सा है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। मक्का रसार जल संधि कहाँ पे पाई जाती है? तो मक्का रसार जो जल संधि पाई जाती है जावा सागर एवं सेलिबीज सागर के बीच जो है ये आपका मक्का रसार जल संधि पाई जाती है। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कोपाकबाना पुलिन आपका कहाँ पर स्थित है? कोपाकबाना पुलिन आपका दोस्तों रियो डी जेनेरो में स्थित है। कोपाकबाना पुलिन जो है कहाँ पे स्थित है? तो रियो डी जेनेरो में स्थित है। कोपाकबाना पुलिन जो है कहाँ पर अवस्थित है? रियो डी जेनेरो में स्थित है। तो आपका ऑप्शन डी जो है दोस्तों राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज कहाँ जो है लॉन्च किया गया? भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज जो है कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो ये दोस्तों आपका हैदराबाद में लॉन्च किया गया है। भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज जो है कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो ये हैदराबाद में हैदराबाद में लॉन्च जो है किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कांग्रेस का त्रिपुरी सम्मेलन कब आयोजित हुआ था, जिसमें कि सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे। कांग्रेस का जो त्रिपुरी सम्मेलन हुआ था वो आपका 1939 उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था, जिसमें कि सुभाष चंद्र बोस जो थे उस कांग्रेस के क्या थे, अध्यक्ष चुने गए थे त्रिपुरी सम्मेलन में। तो आपका 1939 जो आपका है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि सुमेलित करना, जॉन लॉक का संबंध जो है, जॉन लॉक का संबंध two two treatises of government से है, जबकि रूसो का जो संबंध है द सोशल कॉन्ट्रैक्ट से है। रूसो का संबंध द सोशल कॉन्ट्रैक्ट से है, जबकि आपका मॉन्टेस्क्यू का जो है, मॉन्टेस्क्यू का the spirit of the laws और जिया पालमरा का संबंध जो है लामी द पल से संबंधित है। इस तरह से आपका ऑप्शन सी जो है दोस्तों राइट आंसर, आप इसको खुद से भी मिला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंकोरवाट मंदिर परिसर का निर्माण किसने करवाया था? अंकोरवाट का जो मंदिर है वो दोस्तों आपका कंबोडिया में है। ये दोस्तों सूर्यवर्मन सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। अंकोरवाट मंदिर परिसर का निर्माण जो है सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा कराया गया था। ये आपका कंबोडिया में है, कंबोडिया आपका कंबोडिया में है और सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा इसका निर्माण किराया कराया गया था।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जजिया के गवर्नर, जजिया के जो गवर्नर थे ब्रायन केम्प ने, ब्रायन केम्प ने किस माह को हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की जो है घोषणा की है? कि जजिया के जो प्रथम, जजिया के जो गवर्नर ब्रायन केम्प ने किस माह को हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो अक्टूबर माह को जो है हिंदू विरासत माह के रूप में मनाने की घोषणा की है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो संतृप्त जो होता है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्किन कहलाते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन जो है एल्किन कहलाते हैं। और ऐसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें एक या अधिक दोहरे आबंध होते हैं उसे दोस्तों एल्केन कहते हैं। तो आपका केवल एक और दो जो है ये आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ऊष्मागतिकी प्रक्रिया जिनमें परिवेश के साथ कोई ऊष्मा विनिमय नहीं होता है वह क्या कहलाती है? कि ऊष्मागति प्रक्रिया जिसमें कि परिवेश के साथ कोई ऊष्मा विनिमय जो है नहीं होता है वह आपका रुद्धोष्म कहलाती है। ऊष्मागतिक प्रक्रिया जिसमें कि परिवेश के साथ कोई भी ऊष्मा विनिमय नहीं होता है वो आपका रुद्धोष्म प्रक्रिया कहलाती है। तो आपका ऑप्शन रुद्धोष्म प्रक्रिया जो है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अपनी पहली हाइपरसोनिक मिसाइल फतह का जो है परीक्षण किया है? निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है अपनी पहली हाइपरसोनिक मिसाइल फतह का जो है परीक्षण किया है? तो ईरान ने दोस्तों, ईरान ने जो है, ईरान देश ने अपनी जो पहली हाइपरसोनिक मिसाइल फतह का परीक्षण किया है। ईरान देश आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में वर्णित मूल कर्तव्यों, भारतीय संविधान में वर्णित मूल कर्तव्यों के परिचालन के संबंध में भारत सरकार द्वारा किस समिति का गठन किया गया है? भारतीय समिति में जो वर्णित मूल कर्तव्य के परिचालन के संबंध में भारत सरकार द्वारा किस समिति का गठन किया गया है? तो भारत सरकार द्वारा जो है बर्मा समिति का गठन किया गया है। मूल कर्तव्यों के परिचालन के लिए बर्मा समिति का गठन किया गठन किया गया है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग अस्तित्व में कब आया था? कि राष्ट्रीय जो अनुसूचित जनजाति है आयोग अस्तित्व में 2004 ईस्वी में आया था। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग जो है अस्तित्व में 2004 ईस्वी में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व में प्रतिवर्ष बेलादा कुप्पे मंदिर उत्सव मनाया जाता है? निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व, निम्नलिखित में से किस टाइगर रिजर्व में प्रतिवर्ष जो है बेलादा कुप्पे मंदिर उत्सव मनाया जाता है? तो ये आपका बांदीपुर टाइगर रिजर्व में जो है, बांदीपुर टाइगर रिजर्व में आपका बेलादा कुप्पे जो है मंदिर उत्सव मनाया जाता है। आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। न्यूट न्यूटनी यांत्रिक के अनुसार कौन सा कथन गलत है? तो न्यूट्री न्यूटनी यांत्रिक के अनुसार है कि प्रकृति में बल कभी भी अकेला नहीं पाया जाता, जबकि इसमें दिया है कि प्रकृति में बल जो है आपका अकेला पाया जाता है। ऐसा संभव नहीं है कि प्रकृति में बल कभी भी अकेला पाया जाता है। तो आपका ऑप्शन ए जो है ये आपका कथन जो है वो सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रकाश की एक पतली झिल्ली, प्रकाश की एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, तो इस झिल्ली का संबंध जो है किससे है? प्रकाश की एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, इस झिल्ली का संबंध जो है स्वच्छ मंडल से, किससे है? स्वच्छ मंडल आपका राइट आंसर है। हाल ही में सुर्खियों में रही, हाल ही में दोस्तों सुर्खियों में रही Charaideo Moidams royal burial sites जो है किस राज्य में है? तो ये आपका असम राज्य में है। हाल ही में सुर्खियों में रही चराईदेव मोइडेम्स रॉयल बरियल साइट्स जो है किस राज्य में है? ये आपका असम राज्य में है। तो आपका असम राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था है? निम्नलिखित में कौन जो है, निम्नलिखित में कौन सा भारत में सतत विकास लक्ष्यों के कार्यान्वयन के लिए एक नोडल संस्था है? तो आपका जो नीति आयोग है, जिसके कि आपका जो अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री होती हैं, ये क्या है? नोडल संस्था। तो आपका नीति आयोग जो है ये आपका राइट आंसर है। यदि रक्त को, यदि रक्त को कणिकाओं से हटा दिया जाए तो शेष पदार्थ को क्या कहा जाता है? यदि रक्त को, यदि रक्त से कणिकाओं को क्या किया जाए, हटा दिया जाए तो शेष पदार्थ को प्लाज्मा कहते हैं। शेष पदार्थ को क्या कहते हैं? प्लाज्मा। और पदार्थ की चौथी अवस्था भी क्या कहलाती है? प्लाज्मा कहलाती है। और यदि रक्त से कणिकाओं को हटा दिया जाए तो शेष पदार्थ को क्या कहा जाएगा? प्लाज्मा कहा जाएगा। तो आपका ऑप्शन प्लाज्मा जो है राइट आंसर है। आमाशय की आकृति जो है कैसी होती है? तो आमाशय की आकृति जो है जे आकार की होती है। आमाशय की आकृति जो होती है जे आकार की होती है। आमाशय की आकृति कैसी होती है? जे आकार की होती है। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, आर्क्योटेरिक्स के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आर्क्योटेरिक्स जो है यह पक्षी और स्तनधारी के बीच की योजक कड़ी है, बिल्कुल नहीं है। ये अपने जैसे बच्चा जो पैदा करते हैं, ये भी बिल्कुल सही नहीं है। तो आपका ऑप्शन एक और चार जो है ये आपका कथन सत्य नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, मानव शरीर के लिए, मानव शरीर के लिए घातक समझे जाने वाले, मानव शरीर के घातक समझे जाने वाले ट्रांस वसा को खत्म करने के लिए निम्नलिखित में से किसकी पहल की गई है? मानव, मानव शरीर के घातक समझे जाने वाले ट्रांस वसा को खत्म करने के लिए निम्नलिखित में कौन सी पहल की गई है? तो आपका जो है सही भोजन करो अभियान, सही भोजन करो अभियान, स्वच्छ भारत यात्रा, हाई हार्ट अटैक रिवाइंड, ये सब जो है आपका जो है, आपका जो है ट्रांस वसा को मानव शरीर के घातक समझे जाने वाले ट्रांस वसा करने खत्म करने के लिए आपका सही भोजन करो अभियान, स्वच्छ भारत यात्रा, हार्ट अटैक रिवाइंड जो है इस सब पे जो है पहल किया गया है। तो आपका ऑप्शन, आपका ऑप्शन जो है डी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आपका जो क्वेश्चन है दोस्तों, सारामती चोटी जो है भारत के किस राज्य में है? तो चारामती चोटी जो है ये भारत के नागालैंड में है। सारामती चोटी जो है ये सबसे ऊंची चोटी है आपका नागालैंड में। और अनाईमुंडी चोटी जो है, अनाईमुंडी चोटी आपका केरल राज्य में है। जबकि धूपगढ़ चोटी जो है, धूपगढ़ चोटी आपका मध्य प्रदेश में है। और डोडा बेटा जो है चोटी जो है, डोडा बेटा चोटी जो है आपका तमिलनाडु में। इस तरह से आपका ऑप्शन सी जो ऑप्शन राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि भारत में जो है, भारत में कितने राज्य जो है तटरेखा से लगे हैं? भारत में ऐसे कितने राज्य हैं कि जो तटरेखा से लगे हैं? कि भारत में ऐसे जो है नौ राज्य है। तो भारत में ऐसे जो नौ राज्य है जो कि राज्य तट रेखा से लगे हैं। और राज्य तट की जो भारत की तट की लंबाई जो है आपका इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत के मुख्य तट की लंबाई जो है इकसठ सौ किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों पर आपको विचार करना है। निम्नलिखित नदियों पर विचार करना है कि उपयुक्त में से कौन सी कावेरी की सहायक नदियां हैं। उपयुक्त में से कौन सी कावेरी की सहायक नदियां हैं? तो आपका ओकरवती और भवानी, कावेरी जो है, हंगरी, ये सब दोस्तों आपका जो है कावेरी नदी की सहायक नदी है। तो आपका ऑप्शन इनमें से सभी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बेस एडिटिंग पद्धति से, बेस एडिटिंग पद्धति से निम्नलिखित में से किस रोग का इलाज किए जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है? बेस एडिटिंग पद्धति से निम्नलिखित में से किस रोग का इलाज किए जाने की संभावना जो है व्यक्त की जा रही है? तो आपका इक्यू इक्यू इक्यूट लिम्फोब्लास्टिक जो है लुकियम ल्यूकीमिया की जो है इलाज किए जाने की संभावना जो है व्यक्त की जा रही है। तो आपका ऑप्शन एक्यूट लिम्फोब्लास्टिक जो है ल्यूकीमिया की इलाज जो है संभव जो है संभावना व्यक्त की जा रही है। तो आपका ऑप्शन सी आंसर जो है राइट आंसर है। भारत के इतिहास में, भारत के इतिहास में निम्नलिखित में किस घटनाओं पर, कि भारत के इतिहास में निम्नलिखित घटनाओं पर आपको विचार करना है। तो सबसे पहले जो आपका घटना हुआ था महेंद्र वर्मन प्रथम के अधीन जो है पल्लव सत्ता की स्थापना हुआ था। उसके बाद दोस्तों पाल वंश की स्थापना गोपाल ने की थी। उसके बाद तीसरा जो हुआ था राजा भोज के अधीन प्रतिहारों का उदय हुआ था। और लास्ट में जो था परांतक प्रथम द्वारा चोल शक्ति की स्थापना हुआ था। तो आपका ऑप्शन सी जो है इस प्रकार आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित युद्धों पर आपको काला कालानुक्रम में सजाए। तो सबसे पहले जो आपका चंदेरी का युद्ध हुआ था, चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? तो दो जनवरी, सॉरी दोस्तों उनतीस जनवरी, चंदेरी का जो युद्ध हुआ था उनतीस जनवरी, उनतीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी को, उनतीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस में देहरिया का युद्ध आपका, देहरिया का जो युद्ध हुआ था पंद्रह सौ बत्तीस में। और आपका सरहिंद का जो युद्ध हुआ था, सरहिंद का जो है बाईस जून, बाईस जून पंद्रह सौ पचपन को हुआ था। सरहिंद का युद्ध बाईस जून पंद्रह सौ पचपन को। और गिरी सुमेल का जो युद्ध हुआ था ये आपका चार जनवरी पंद्रह सौ चवालीस में ईस्वी में हुआ था। तो चंदेरी का युद्ध उनतीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को, देहरिया का युद्ध जो हुआ था आपका पंद्रह सौ बत्तीस में, और आपका चार जनवरी, चार जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस को गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था। और सरहिंद का जो युद्ध हुआ था 22 जून 1555 ईस्वी को हुआ था। तो इस तरह से आपका जो है ऑप्शन, ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। सॉरी दोस्तों, आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है कि पहले चंदेरी का युद्ध हुआ, उसके बाद देहरिया का युद्ध, गिरी सुमेल का युद्ध, उसके बाद सरहिंद का युद्ध हुआ था। तो इस तरह से आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। ग्यारहवीं विश्व, ग्यारहवीं विश्व शहरी फोरम की बैठक जो है, ग्यारहवीं विश्व शहरी फोरम की बैठक जो है कहाँ आयोजित की गई है? तो ग्यारहवीं विश्व शहरी फोरम की जो बैठक है ये पोलैंड में आयोजित की गई है। ग्यारहवीं विश्व शहरी फोरम की जो बैठक है ये आपका पोलैंड में स्थापित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जो है पंद्रह से विभाज्य है? तो दोस्तों पंद्रह से विभाज्य होने के लिए वह संख्या तीन से भी विभाज्य होना चाहिए और पाँच से भी विभाज्य होना चाहिए। तो यहाँ पे पाँच से विभाज्य होने के लिए इकाई अंक में या तो जीरो या पाँच होना चाहिए। तो ये तो सभी संख्या विभाज्य है। अब तीन से देखना है कि तीन से जो है कौन सी संख्या विभाज्य है। तो दोस्तों आपका जो सेकेंड ऑप्शन है ये दोस्तों तीन का, तीन का नियम कहता है कि अगर अंकों का योग जो है तीन से पूरे पूरी पूरी विभाज्य हो रहा है तो पूरी संख्या जो है पूरी तीन से विभाज्य होगी। तो छः तीन नौ, नौ चार तेरह, तेरह पाँच अठारह जो है तीन से पूरा पूरा विभाज्य हो रहा है, तो ये पूरी संख्या जो है तीन से विभाज्य होगा, यानी कि ये संख्या पंद्रह से भी विभाज्य है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पुरातन ग्रीक दार्शनिक जो है, पुरातन ग्रीक दार्शनिक कौन थे जिन्होंने कि रिकोटिक पुस्तक लिखी थी, जिन्होंने सार्वजनिक संभाषण में प्रतिपादिता की भूमिका पर जो है चर्चा किया था। पुरातन ग्रीक दार्शनिक कौन थे जिन्होंने कि रिकोटिक पुस्तक लिखी थी, जिन्होंने सार्वजनिक संभाषण में प्रतिपादिका की भूमि पर चर्चा किया था, वो आपका अरस्तु था। तो आपका ऑप्शन अरस्तु जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दंड प्रक्रिया संहिता की, दंड प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित धाराओं में से किस धारा में निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान है? दंड प्रक्रिया सहायता की निम्नलिखित धारा में से जो है किस निःशुल्क किस जो है किस धारा में निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान है? तो धारा 304 में जो है धारा 304 में निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान है। तो धारा 304 जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी नीति सूचना विनिमय प्रणाली के कौन किसके द्वारा जो है परिवर्तन किया गया था? विज्ञान और प्रौद्योगिकी नीति सूचना विनिमय प्रणाली जो है यूनेस्को के द्वारा परिवर्तन किया गया था। और यूनेस्को का जो स्थापना हुआ था सोलह, सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को यूनेस्को की जो है स्थापना होती है। इसका जो फुल फॉर्म है United, United, United Nation Educational Scientific and Cultural जो है ऑर्गेनाइजेशन, इसका जो है फुल फॉर्म है। तो आपका ऑप्शन सी जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं।
आपका जो पोषक तत्व है और इसका अल्पत अल्पत जो है अल्पता लक्षण है। तो विटामिन बी बारह का क्या लक्षण है? तो विटामिन बी बारह का लक्षण है कि विटामिन बी बारह का लक्षण पर्निशियस एनीमिया से है, जबकि विटामिन डी का क्या लक्षण है? तो विटामिन डी का लक्षण है ओस्टियोमेलेशिया। और प्रोटीन का संबंध जो है किससे है? तो प्रोटीन का संबंध आपका क्वाशियोरकर से संबंधित है, आयोडीन का जो है ग्वाटर से संबंधित है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन सी जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका जो सृजना सृजनात्मक के आवश्यक तत्व जो है कौन से है? क्रिएटिविटी के आवश्यक तत्व आपका कौन कौन से है? क्रिएटिविटी के आवश्यक तत्व जो है वो आपका प्रभावशीलता, लचीलापन, विस्तार, मौलिकता जो है ये आपका ये आपका क्रिएटिविटी के आवश्यक तत्व है। तो आपका ऑप्शन सी जो है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि वर्ग सिद्धांत सिद्धांत के प्रतिपादक जो है कौन है? वर्ग संघर्ष सिद्धांत के प्रतिपादक जो है वो आपका कार्ल मार्क्स है। वर्ग संघर्ष सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? कार्ल मार्क्स जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत के भारत के संदर्भ में भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तो भारत में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है। भारत में केवल एक ही नागरिकता और एक ही अधिवास है, तो केवल आपका ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, हाल ही में मेतई तथा कुकी जनजाति के बीच हिंसा जो है किस राज्य में देखने को मिली है? हाल ही में मेतई तथा कुकी जनजाति के बीच हिंसा जो है किस राज्य में देखने को मिली है? तो ये आपका मणिपुर में मिली है कि मेतई तथा कुकी जनजाति जो है आपस में हिंसा ये देखने को मिली है मणिपुर में, तो आपका मणिपुर जो है ये राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि दृश्य संवेदनाएं ग्रहण की जाती है, दृश्य संवेदनाएं जो है ग्रहण की जाती है, इनके द्वारा क्या होता है? इनके द्वारा ऑक्सीपिटल लोब, दृश्य जो संवेदनाएं जो ग्रहण की जाती है ऑक्सीपिटल लोब के द्वारा जो है, ऑक्सीपिटल लोब के द्वारा जो है दृश्य संवेदनाएं ग्रहण की जाती है। तो आपका ऑप्शन ऑक्सीपिटल लोब जो है वो आपका राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन को आपको स्तंभ वन से स्तंभ टू में मिलाना है। तो टी फोर का जो संबंध है थायराइड से, टी फोर का संबंध किससे है? थायराइड से। पी टी एच का संबंध, पी टी एच का संबंध पैथायराइड से है, जबकि आपका गोनेट्रोपिक रिलीजिंग हार्मोन का संबंध जो है वो आपका दोस्तों हाइपोथैलेमस से है, और ल्यूटनी, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का संबंध पीयूष ग्रंथि से है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी ऑप्शन जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि दो वर्णों के मेल से होने वाले, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को संधि कहते हैं। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार या परिवर्तन को संधि कहते हैं। तो आपका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर है।
कंकतन विधि द्वारा, कंकतन विधि द्वारा इनमें से किसे अलग किया जाता है? तो कपास को जो है, जैसा नाम का जैसे कि कपास में को है उसी तरह कपास को कंकतन विधि द्वारा जो है अलग किया जाता है। तो आपका कपास जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि राष्ट्रीय राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा फ्रेमवर्क के ड्राफ्ट के अनुसार शैक्षणिक वर्ष में शिक्षा के सभी चरणों में किस कितने स्कूल दिवस का प्रस्ताव है? राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा फ्रेमवर्क के ड्राफ्ट के अनुसार शैक्षणिक वर्ष में शिक्षा के सभी चरणों में कितने स्कूल दिवस करने का प्रस्ताव है? तो 180 दिन, 180 दिन जो है स्कूल दिवस करने का प्रस्ताव है। तो आपका ऑप्शन 180 डेज जो है वो आपका राइट आंसर है। एल नीनो का, एल नीनो का भारतीय मानसून पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो एल नीनो का भारतीय मानसून पर प्रभाव पड़ता है कि मानसून जो है क्या हो जाता है, कमजोर होता है। एल नीनो, एल नीनो का जो प्रभाव होता है भारतीय मानसून जो है इससे क्या हो जाता है, कमजोर हो जाता है। तो आपका ऑप्शन कमजोर मानसून जो है राइट आंसर है। कि गांधी सागर बांध जो है कहाँ पे अवस्थित है? तो गांधी सागर जो है आपका मध्य प्रदेश में है। गांधी सागर बांध जो है आपका मध्य प्रदेश में है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित पाइपलाइन परिवहनों को उनकी लंबाई के आधार पर अवरोही क्रम में सजाना है। तो सबसे, सबसे कम लंबाई में जो है, सबसे कम लंबाई में आपका जो है, सबसे कम लंबाई में अगर पूछे तो दोस्तों आपका जो हजारी जो है, हजारी हजीरा विजयनगर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन सबसे कम लंबाई है। उसके बाद आपका आता है सलाया कोयली मथुरा पाइपलाइन, मथुरा पाइपलाइन के बाद जामनगर, जामनगर लोनी पाइपलाइन, उसके बाद कांडला जो है जिसे कि भंटीजा पाइपलाइन कहते हैं। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी ऑप्शन जो है राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि यदि किसी, यदि किसी संख्या का, यदि किसी संख्या के अंकों का योग अगर 9 से विभाजित हो तो संख्या निम्न में से सर्वदा विभाजित होगा। तो यदि दोस्तों अगर संख्या के अंकों का योग अगर 9 से विभाजित है वो संख्या जरूर 18 से भी विभाजित होगी। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन जो है, निम्नलिखित में कौन रेलवे जोन एक दिन में सर्वाधिक मालगाड़ी संचालन कर नया जो है कीर्तिमान, कीर्तिमान बनाया है? निम्नलिखित में कौन सा रेलवे जोन है जो कि एक दिन में सर्वाधिक मालगाड़ी संचालन कर नया कीर्तिमान यानी कि नया रिकॉर्ड बनाया है? तो उत्तर मध्य रेलवे ने, उत्तर मध्य रेलवे जोन है जिसमें कि एक दिन में सर्वाधिक मालगाड़ी संचालन कर जो है नया कीर्तिमान बनाया गया उत्तर मध्य रेलवे के द्वारा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि सूची वन को सूची टू से मिलाना है। आर्गन, आर्गन जो है, आर्गन का जो उपयोग होता है टंगस्टन की तंतु की दीर्घकालीन वस्तु के लिए होता है। आर्गन का उपयोग जो होता है टंगस्टन तंतु की दीर्घकालिकता के लिए होता है। नियोन का जो होता है, नियोन का प्रयोग होता है विज्ञापन प्रदर्शन करने के लिए रोशनी, और क्रिप्टॉन जो है हवाई पतन पर आवरण, और जीनॉन का प्रयोग फोटोग्राफर की फ्लैश गन में रोशनी के लिए किया जाता है। तो फिर से दोस्तों आर्गन का प्रयोग टंग टंगस्टन तंतु की दीर्घकालिकता के लिए प्रयोग किया जाता है। नियॉन रोश नियॉन रोशनी का प्रयोग नियॉन रोशनी का प्रयोग विज्ञापन प्रदर्शन के लिए किया जाता है। क्रिप्टॉन का प्रयोग जो है हवाई पतन पर अवतरण के लिए किया जाता है। और जीनॉन का प्रयोग, जीनॉन का जो प्रयोग होता है फोटोग्राफर में फ्लैश गन में रोशनी के लिए किया जाता है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि चुनाव आयोग जा, द्वारा जारी चुनाव आयोग द्वारा जारी आरबीएम का जो है पूर्ण रूप क्या है? चुनाव आयोग द्वारा जारी आरबीएम का पूर्ण रूप क्या है? तो रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है ये आपका आरबीएम का पूर्ण रूप है। रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ये आपका आरबीएम का पूर्ण रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत में संपत्ति के भारत में संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है? तो भारत में संपत्ति का अधिकार जो है यह आप, आपका विधिक अधिकार है जो किसी व्यक्ति को प्राप्त है। तो भारत में अब संपत्ति का अधिकार जो है मूल कर्तव्य से हटाकर इसको जो है 300 का को में डाल दिया गया है। यह अब कानूनी अधिकार बन गया। अब इसे सरकार जो है आसानी से आपको इस आपकी संपत्ति को ले सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का जो केंद्रीकरण होता है किसका उल्लंघन करता है? भारत में भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का जो केंद्रीकरण होता है किसका उल्लंघन करता है? तो राज्य के नीति निदेशक तत्व का क्या करता है? उल्लंघन करता है। भारतीय संविधान के अंतर्गत जो है धन का जो केंद्रीकरण किसका उल्लंघन करता है? राज्य के नीति निदेशक तत्व का उल्लंघन करता है। तो राज्य का नीति निदेशक संविधान जो है आयरलैंड से लिया गया है। राज्य का नीति निदेशक तत्व कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। संविधान में ये आयरलैंड से लिया गया। तो राज्य के नीति निदेशक तत्व जो है धन का केंद्रीकरण का उल्लंघन करता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर को यूनेस्को ने विरासत खतरे को सूची में शामिल करने की सिफारिश की है? निम्नलिखित में से किस शहर को यूनेस्को ने विरासत खतरे को सूची में शामिल करने की सिफारिश की है? तो वेनिस शहर को यूनेस्को खत, यूनेस्को में विरासत खतरे की सूची में शामिल करने की सिफारिश की है। तो आपका ऑप्शन ए जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, सूची वन को सूची टू से मिलाना है। आपका यूट्रिकुलेरिया का संबंध, यूट्रिकुलेरिया का संबंध जो है आपका जल से संबंध है, जबकि एनागेलिस का संबंध, एनागेलिस का संबंध गेहूं के खेत से है, और लोरेंथ का संबंध जो है, लोरेंथ का संबंध आपका वृक्षों की शाखाओं से है, आपका राइजोफोरा का संबंध आपका मैंग्रोव से है, राइफोरा का, राइजोफोरा का संबंध मैंग्रोव से है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन डी जो है ये राइट आंसर है, डी आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, वानडेग्राफ जनित का उपयोग किया जाता है, वानडेग्राफ जनित का उपयोग किया जाता है उच्च आवृत्ति वोल्टता जनन के लिए जो है, उच्च आवृत्ति वोल्टता जनन के लिए जो है वानडेग्राफ चित्र का, वानडेग्राफ जनित्र का जो है प्रयोग किया जाता है। तो आपका ऑप्शन डी जो है उच्च आवृत्ति वोल्टता जनन के लिए किया जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, यूरोपा निम्न में से किस ग्रह का जो उपग्रह है? तो यूरोपा जो है आपका बृहस्पति ग्रह का ये उपग्रह है। यूरोपा जो है बृहस्पति ग्रह का उपग्रह है। तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि योग दर्शन के प्रति प्रतिपादक जो थे पतंजलि थे। योग दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? पतंजलि। और कपिल सांख्य जो है दर्शन के प्रतिपादक है। कपिल यह बताते हैं कि किसी व्यक्ति का अगर जीवन प्रकृति की शक्ति द्वारा गढ़ा जाता है, किसी देवी सत्ता द्वारा नहीं, तो तीनों कथन जो है आपका सही है। तो डी नंबर आपका बिल्कुल राइट ऑप्शन है, तीनों कथन आपका बिल्कुल सही है। कदम राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तो कदम राजाओं की जो राजधानी थी वो आपका वनवासी थी। कदम राजाओं की जो राजधानी हुआ करती थी वनवासी हुआ करती थी। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है कि भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान जो है ये आपका झांसी में है। झांसी कानपुर जो है यही आपका भारतीय चारागाह एवं धारा चारा अनुसंधान जो है ये आपका झांसी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न राज्यों को उनकी घटती हुई जनसंख्या के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे ज़्यादा जो बिहार ये जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह के अनुसार घटती हुई जनसंख्या के क्रम में तो सबसे ज़्यादा जो है आपका महाराष्ट्र का जनसंख्या है। महाराष्ट्र के बाद दूसरा नंबर पे आपका बिहार आता है। बिहार के बाद दोस्तों आपका तीसरा स्थान जो है पश्चिम पश्चिम बंगाल, और सबसे कम जो है वो आपका आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश का जनसंख्या घटती हुई क्रम में आता है। तो सबसे ज़्यादा आपका कहाँ पे हुआ? महाराष्ट्र, दूसरा नंबर पर बिहार, तीसरे नंबर पर पश्चिम बंगाल और चौथे नंबर पर आपका आंध्र प्रदेश आता है। तो आपका ऑप्शन बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है कि तप्त, तप्त, तप्त जो है तप्त उष्णकटिबंधीय मरुस्थल क्षेत्रों में, तप्त उष्णकटिबंधीय मरुस्थल क्षेत्रों में अपयक्षण के सर्वाधिक व्याप्त रूप की संभावना निम्नलिखित में से किसकी है? तो यांत्रिक जो है, यांत्रिक की संभावना जो है सबसे अधिक होती है। तो आपका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर है। खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में कौन सा जोड़ा जो है सही है? खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में कौन सा सही है? तो आपका लाइम स्टोन जो है ये आपका कैमूर जिलों में पाया जाता है। तो आपका लाइम स्टोन खनिज जो है ये आपका कैमूर जिलों में होता है। तो आपका ऑप्शन ए जो है ये आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। तीन कारों की चाल जो है, तीन कारों की चाल दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में समान दूरी तय करती है। इन कारों द्वारा लिया गए समय में आपको अनुपात ज्ञात करना है। तो तीन कारों की जो चाल दिया हुआ है आपका दो अनुपात तीन अनुपात चार दिया हुआ है। तो दोस्तों समय जो हो जाएगा कितना हो जाएगा? समय हो जाएगा आपका एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक अनुपात चार। तो दोस्तों इसको जो है बराबर करना है तो इसका आपको एलसीएम लेना होगा। एलसीएम आपका कितना होगा?
बारह। तो दोस्तों समय का अनुपात जो हो जाएगा दो, दो में बारह छः में जाएगा छः बार में, उसके बाद तीन से बारह चार में और तीन, तो छः अनुपात चार अनुपात तीन जो है ये आपका समय का अनुपात हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन डी ऑप्शन जो है राइट आंसर है, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। श्रीमती लता जो है आठ वर्ष पहले अपने पुत्र की आयु से तिगुनी बड़ी थी, अब उन दोनों की कुल आयु चौंसठ वर्ष है, तो श्रीमती लता की आयु कितनी होगी। एक दोस्तों एक श्रीमती नाम करके व्यक्ति है, श्रीमती दोस्तों महिला है, उस, उसका पुत्र है। इसमें जो है कह रहा है कि श्रीमती लता जो है आठ वर्ष पहले अपने पुत्र की आयु से तीन गुनी बड़ी थी। अगर पुत्र की उम्र अगर एक्स वन मान ले और तो श्रीमती की कितना हो जाएगा, तीन गुनी हो जाएगा। आठ वर्ष पहले कह रहा है, कितना वर्ष पहले कह रहा है, आठ वर्ष पहले, और वर्तमान की उम्र पूछ रहा है तो आठ वर्ष पहले यानी कि अभी जो हो जाएगा वर्तमान में, तो पुत्र की उम्र आठ यानी कि अभी जो ये तो पहले आठ वर्ष पहले थी, अगर अभी आते तो एक्स प्लस इसमें एट एट करना होगा, तो एक्स प्लस एक्स प्लस एट, और दोस्तों इसमें भी क्योंकि ये पहले की उम्र है और अभी जैसे करेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा थ्री एक्स प्लस एट, और इन दोनों का जो योग होता है कितना होता है चौंसठ होता है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो तीन एक चार एक्स, चार एक्स प्लस सोलह, चार एक्स प्लस सोलह बराबर चौंसठ, तो चार एक्स बराबर चार एक्स बराबर चौंसठ में अगर सोलह घटाएंगे तो आपका कितना होगा, चार एक्स में अगर सोल चौंसठ में सोलह घटाएंगे तो आपका अड़तालीस होता है, तो एक्स का मान जो यहाँ पे निकल के आता है बारह। कह रहा है कि श्रीमती लता की आयु, तो लता की आयु आप क्या माने हैं, थ्री एक्स प्लस एट माने हैं। कितना माने हैं लता की आयु, थ्री एक्स प्लस एट, तो थ्री गुना बारह करेंगे और प्लस उसमें आठ एट करेंगे तो छत्तीस आठ जो कितना होता है, छत्तीस आठ जो हो जाएगा आपका चौवालीस जो है वर्ष है श्रीमती लता की उम्र हो जाएगी। तो चौवालीस आपका ऑप्शन डी जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सही है? तो दोस्तों आपका जो है यह पचहत्तर प्रतिशत ग्रामीण और पचास प्रतिशत शहरी जनसंख्या को आच्छादित करेगी। महिला और बच्चों को पोषण संबंधी सहायता पर विशेष ध्यान देना और 18 वर्ष आयु से अधिक की सबसे बड़ी महिला परिवार को मुखिया होगी। 18 वर्ष आयु से अधिक की सबसे बड़ी महिला परिवार मुखिया होगी। तो आपका ऑप्शन तीनों जो है ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। परीक्षा फल जो है प्रकाशित किया जा रहा है, इनका आपको ट्रांसलेशन बनाना है। तो the result has been published, ये आपका जो है परीक्षा फल प्रकाशित किया गया है। तो the result has been published आपका राइट आंसर है, डी जो आपका ऑप्शन राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि yesterday I meet dash a European at the station, कि जो कल जो है मैं मिला था, तो आपका यूरोपियन जो है यो से शुरू होता है, तो इसमें दोस्तों आपका आर्टिकल ए का प्रयोग होगा। यहाँ पे लग रहा है कि ये तो वॉवेल है, इसके आगे एन होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं। जब आप यूरोपियन को पढ़ेंगे तो दोस्तों इस तरह से यूरोपियन यूरोपियन लिखा जाएगा, जिसके आगे की ए का प्रयोग किया जाएगा। तो आपका ऑप्शन यस्टरडे I eight मिला, यानी कि कल मैं मिला था एक European at the station, station पर एक यूरोपियन से मिला था। तो आपका ऑप्शन सी जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा शहर गोमती नदी के किनारे स्थित है? निम्नलिखित में कौन सा शहर जो है गोमती नदी के किनारे स्थित है? अयोध्या नगर जो है आपका गोमती नदी के किनारे स्थित है। तो अयोध्या जो है आपका राइट आंसर है। अयोध्या अगर पूछे किस नदी के किनारे बसा है, अयोध्या जो है सरयू नदी के किनारे भी बसा है। तो ये आपका ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अगला जो क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय आपका जेनेवा में स्थित है। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय अगर आपको पूछे कहाँ पर स्थित है, जेनेवा में स्थित है। तो दोस्तों bihar daroga का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर 13 का जो है वीडियो समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेट में जल्दी। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।